हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आप सभी का फैब इंग्लिश पर। मैं हूं Bhumika Chauhan और आज की क्लास के अंदर हम करने वाले हैं क्लास 11th का chapter the portrait of a lady, जो कि लिखा है खुशवंत सिंह जी ने। सो, बहुत अमेजिंग, बहुत मजेदार सा ये एक चैप्टर है जिसके अंदर हमारे जो राइटर हैं, ऑथर हैं खुशवंत सिंह, वो अपना एसोसिएशन, वो अपना रिश्ता अपनी दादी माँ के साथ कैसा था, मतलब दादी माँ के साथ दोस्ती कैसी थी और कैसे वो दोस्ती बीच में टूट भी गई थी और आगे उनकी लाइफ में क्या-क्या चीजें हुई, वो सब इस कहानी के जरिए वो हमें बताएंगे। तो काफी मजा आने वाला है। दादी जी का पूरा पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट मतलब एक तरीके से तस्वीर, तो खुशवंत सिंह जी किस तरीके से पोर्ट्रे करते थे अपनी दादी माँ को, ठीक है, क्या तस्वीर थी उनकी, वो बहुत ही प्यारे तरीके से इस चैप्टर में हमें बताएंगे, अलग-अलग तरीके से कंपेयर करके बताएंगे, ठीक है। तो काफी मजा आने वाला है। मैं आपको ब्रीफली पूरा चैप्टर एक्सप्लेन कर दूंगी एंड then आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। चलिए, तो आज आपका फर्स्ट सेशन है ये क्लास 11th का मेरे साथ। सो स्टार्ट करें अपनी क्लास को। सबसे पहले हम जानेंगे अबाउट दी चैप्टर। यहाँ पर आपको एक फोटो दिख रही है बेटा, ये है खुशवंत सिंह, ठीक है, जिन्होंने हमारी ये, अ, चैप्टर जो है वो लिखा है और इन्होंने अपना ही रिलेशन अपनी दादी माँ के साथ एक तरीके से बताया है। तो ये ऑटोबायोग्राफिकल हम बोल सकते हैं, जैसे आत्मकथा होती है ना, ऑटोबायोग्राफिकल, अ, ये पूरा चैप्टर कहीं ना कहीं हमें दिखाई देगा। अब क्या लिखा हुआ है, Khushwant Singh primarily writes about his perceptions and interactions with places and people he has come in contact with. क्या बोल रहे हैं कि खुशवंत सिंह जो है वो प्राइमरीली क्या कर रहे हैं, लिखते हैं अबाउट हिज परसेप्शंस, मतलब किसी भी चीज को देख के उन्होंने क्या चीज ऑब्जर्व की, क्या चीज समझी, परसेप्शन क्या है उनकी, सोच क्या है उस चीज को लेकर, एंड इंटरैक्शन, और उनका जो भी सामने वाला इंसान है या जहां जहां जिस जिस जगह वो गए वहां पर उनका किस किस से क्या क्या इंटरैक्शन हुआ, आ, सामना हुआ, विद प्लेसेस एंड पीपल, लोगों के साथ और जगहों में भी। He has come in contact with, जिनके भी कॉन्टैक्ट में वो आए उनके बारे में उन्होंने लिखा है या वो लिखते हैं। The portrait of a lady is autobiographical in nature. See यहां पर लिखा हुआ है कि ये क्या है बेटा, ऑटोबायोग्राफिकल है। ऑटोबायोग्राफिकल, बायोग्राफी मतलब, आ, हो जाती है कि कथा, मतलब अपनी, अ, जब जीवन की किसी की, अ, जर्नी के बारे में हम बताते हैं, दैट इज बायोग्राफी। एंड जब हम बोलें कि ऑटोबायोग्राफी, दैट मीन्स आत्मकथा, कि भाई अपनी ही लाइफ के बारे में खुद ही लिखा हुआ है। In nature as it describes the author's association. तो ये चैप्टर क्या है, ऑटोबायोग्राफिकल है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर उन्होंने अपना खुद की दादी माँ के साथ क्या बताया है, एसोसिएशन, संबंध बताया है, रिश्ता बताया है, दोस्ती बताई है। इसीलिए ये चैप्टर ऑटोबायोग्राफिकल है। And changes that come about in their relationship, और वो सभी बदलाव जो उनकी जिंदगी में आए समय के दौरान, ठीक है, जैसे जैसे वो छोटे थे, छोटे में क्या होता था, फिर वो बड़े हुए, आगे जाके कभी पढ़ाई के लिए आ, कहीं इधर उधर गए, तो कैसा उनका रिलेशन रहा अपनी दादी माँ के साथ, इसके बारे में पूरी बात हुई है। Right, so the readers are forced to evaluate their own relationships. अब ये इस तरीके का चैप्टर क्यों लिखा गया है? इसलिए लिखा गया है कि जो भी इंसान इस स्टोरी को पढ़ रहा है वो क्या करे, वो इवैल्यूएट करे, वो आकलन करे कहीं ना कहीं, ठीक है, किस चीज का, कि उनका रिलेशन अपने घर के बड़े लोगों के साथ कैसा है। फॉर एग्जाम्पल अपने दादा दादी के साथ, अपने मम्मा पापा के साथ, अपने नाना नानी के साथ, ताऊजी ताई जी के साथ किस तरीके का रिलेशन है, उसके बारे में आप लोग थोड़ा सोचें, क्योंकि अभी की हमारी जो दुनिया है, अभी का हमारा जो जनरेशन है, अभी का हमारा जो लाइफस्टाइल है, उसके अंदर हम कहीं ना कहीं हमारे बड़ों से काफी ज्यादा दूर हो गए। इनफैक्ट हम अपने दोस्तों से भी दूर हो गए। हम दोस्त चार अगर आपस में बैठे भी होते हैं तो सब अपने फोन में लगे हुए होते हैं, उन दोस्तों से बात करने के लिए जो दूर हैं, लेकिन जो पास हैं उनसे बात नहीं कर रहे हैं। सेम हम अपने मम्मी पापा, अपनी दादा दादी के पास शायद इतना समय नहीं बैठते जितना हमें बैठना चाहिए। सो ये लिखने का एक रीजन यही है कि यार टाइम चला जाएगा, ठीक है, अगर अभी सही टाइम है, आप लोग खुद सोचो कि आप अपने बड़ों को कितना टाइम देते हो और कितना टाइम देना चाहिए। इस चैप्टर के जरिए हम वो समझेंगे। Okay, and to reflect on the reasons for the growing isolation of elders in family. और कहीं ना कहीं वो ये भी बताएंगे कि क्या रीजन है कि जो फैमिलीज हैं उनके अंदर जो एल्डर्स हैं वो आइसोलेटेड फील कर रहे हैं, ठीक है, वो बिल्कुल अकेले कहीं ना कहीं पड़ रहे हैं, उनके पास कोई बैठता नहीं है, दो घड़ी उनकी कोई बात नहीं सुनता, उनको क्या चाहिए, क्या बात करनी है, कोई उनको कुछ नहीं पूछता, सिर्फ वो बेचारे अकेले बैठे रहते हैं, राइट right? क्योंकि आपको कहीं ना कहीं लगता है कि जनरेशन गैप बहुत ज्यादा है, आपकी बातें शायद वो नहीं समझेंगे और उनकी बातें शायद आप समझना नहीं चाहते, राइट right? तो इन सब चीजों के बारे में आप इवैल्यूएट जरूर कीजिएगा जब ये चैप्टर मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर दूं, ठीक है। सो, uh, यहाँ पर आपको एक ग्रैंड मदर दिखाई दे रही है, ऐसे सफेद रंग के कपड़ों में ही हमारे ऑथर की भी ग्रैंड मदर रहती थी और इस तरीके से कमर पे हाथ रख के और झुक के वो चला करती थी, ठीक है। और ये गांव का पूरा सीन दिखाया जाएगा। अब ग्रैंड मदर के बारे में देखो, author's reminiscence of his grandparents. Reminiscence मतलब याद करना, पुरानी जो भी बात है जिसे वो याद कर रहे हैं, रिमेम्बर कर रहे हैं, उसको बोला गया। तो अभी वो अपने दादा को और दादी को दोनों को याद कर रहे हैं, ठीक है। दादाजी अभी इस दुनिया में रहे नहीं हैं और दादी जी के साथ वो अभी रह रहे हैं। अब दादी जी के बारे में बताया हुआ है कि किस तरीके की दिखती है, तो बहुत प्यारा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। दादी जी का जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि वो कैसी दिखती थी, कैसे चलती थी, सारा दिन क्या करती थी, ऑथर के साथ किस तरीके से रहती थी, वो सभी चीजें अलग-अलग चीजों से कंपेयर किया है कि बाल इस तरीके के थे, ठीक है, उनका अपीयरेंस ऐसा था, हाथ में हमेशा माला रहती थी, इस तरीके से। सो, Old, wrinkled, short, fat, slightly bent, ये तो याद ही कर लो। ओल्ड थी मतलब कि बूढ़ी थी, रिंकल्ड मतलब झुर्रियां पड़ी हुई थी, शॉर्ट हाइट में कम थी, फैट हल्की सी मोटी थी, स्लाइटली बेंट और हल्की सी आगे की ओर झुकी हुई थी। आपने देखा होगा कि बूढ़े लोग अक्सर जैसे ज्यादा बूढ़े होते चले जाते हैं तो क्या होता है, आगे की तरफ झुकना शुरू हो जाती है उनकी कमर। Walked with one hand on waist, एक हाथ हमेशा कमर पर रहता और इस तरह बूढ़ी मैया की तरह वो चलती रहती। And other hand telling rosary beads, और दूसरे हाथ में माला रहती, दूसरे हाथ में मोतियों की माला रहती, रोजरी बीड्स मोतियों की माला रहती, और उसको वो क्या करती रहती, जपती रहती थी। Lips moving in inaudible prayer, यहां पर जो भी मैंने आपको पॉइंट्स लिखवाए, मैं सारा चैप्टर आपको पॉइंट्स में करवाऊंगी, लेकिन वो सभी वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको अपने आंसर लिखने में यूज आएंगे, ठीक है। So lips moving in inaudible prayer, inaudible prayer मतलब आपने देखा होगा कोई भी इंसान या दादी माँ या कोई भी जब कुछ जपता है तो आवाज नहीं आती है। ऑडिबल मतलब जब आवाज आए, इनऑडिबल मतलब जो सुनाई ना दे, ठीक है। सो अगर आवाज, ऑडिबल मतलब जो चीज सुनाई दे, ठीक है, और इनऑडिबल क्या हो जाता है, जो सुनाई ना दे। सो इनऑडिबल प्रेयर बोला हुआ है, that means, that means, that means कि जपती रहती थी लेकिन आवाज नहीं आती थी। आवाज आई नहीं आई ना, ऐसे ही। Difficult for author to believe she was ever young. अब अपनी दादी माँ को जब वो देखते ना खुशवंत सिंह जी, तो वो ये सोचते कि यार मैं जब से इन्हें देख रहा हूं ना, ये बिल्कुल ऐसी की ऐसी हैं, ठीक है, और मैं अपने दिमाग में ये इमेजिन नहीं कर पाता हूं कि ये जब जवान होंगी तो कैसी दिखती होंगी, क्योंकि जब से वो पैदा हुए तब से उन्होंने वैसा ही देखा। और आपने ये देखा भी होगा कि जो बूढ़े लोग होंगे ना, जो 60-70 के अराउंड चल रहे होंगे, बेटा ये बीस बीस तीस तीस साल तक एक जैसे ही दिखते हैं। अब जैसे अनुपम खेर जी को देख लो, है ना, मैं, मुझे जब से मैंने उनकी मूवीज वगैरह देखी है और अब तक मुझे वो सेम लगते हैं। मेरी खुद की दादी जब से मुझे याद है अब तक वो सेम दिखती हैं, राइट। तो वो यही कह रहे हैं। अब अपन अपने दिमाग में अपनी दादी की जवानी की एकदम कोई फोटो दिमाग में ला सकते हैं, अनटिल एंड अनलेस हम लोग उसको देखे नहीं। अब मान लो कोई पुरानी तस्वीर मिल गई तो दादी बोलती है ना कि बता इसमें से मैं कौन हूं, या मम्मा पूछ लेती है बता इसमें से मैं कौन हूं, राइट। तो वही चीज है। अब राइटर जो है वो सोचते थे मुझे नहीं लगता है कभी जवान रही भी होगी, मुझे लगता है हमेशा से ही ऐसी रही होगी, राइट। चलिए, स्पॉटलेस व्हाइट क्लॉथ्स कैसे पहनती थी? बिल्कुल बेदाग सफेद कपड़े पहनती थी, प्रॉपर व्हाइट। सिल्वर है, सिल्वर है का मतलब बिल्कुल कष्ट सफेद बाल थे, एकदम व्हाइट है। एक्सक्लूडेड सेरेनिटी, कहते हैं कि एक जो, अब यहां पर सेरेनिटी मतलब होता है शांति, शांति एज इन प्योरिटी, ठीक है, पीस। उनको देख के एक ना वो कह रहे हैं कि वो शराफत, वो शांति, वो पीस, वो संतुष्टि टपकती थी। होता है ना कई कई लोगों को देख के उनका अपीयरेंस बहुत ज्यादा काम होता है, बहुत पीसफुल होता है, और वो ओवरऑल व्हाइट, और व्हाइट तो आपको पता ही है शांति, राइट। तो कहीं ना कहीं वो यही बोल रहे हैं कि यार उनको देख के ना उनमें से ऐसा लगता था कि शुद्धता, प्योरिटी टपक रही है, इतनी प्योर लगती थी वो देख के। पीस एंड कंटेंटमेंट, पीस भी शांति हो गया, कंटेंटमेंट, तो ये उनके अपीयरेंस से उनको क्या फीलिंग आ रहा है कि वो दिखकर कैसी लगती थी। ये सभी वर्ड्स आपको याद होने चाहिए, ठीक है। An expanse of purity and peace as in snow covered with winter, landscape with mountains. अब यहां पर कंपेयर किया गया है एन एक्सपांस ऑफ प्योरिटी, मतलब कि ऐसा लग रहा है कि जो शुद्धता है, जो प्योरिटी है, जो उनको देखकर एक आपको फीलिंग आ रही है वो किस तरीके की है, जैसे ये एक लैंडस्केप देख रहे हो आप और ये पूरा व्हाइट है, है ना, आइस से पूरा कवर्ड है, यहाँ पर माउंटेन्स दिख रहे हैं, एक लैंडस्केप है ये, राइट। तो ये क्या है, ये बिल्कुल व्हाइट, एकदम प्योर दिखाई दे रहा है, एकदम काम दिखाई दे रहा है, एकदम पीसफुल दिखाई दे रहा है, एकदम। तो वही वाला इसको देख के जो फीलिंग आ रही है वो दादी माँ को देख के आ रही थी, बिल्कुल ऐसे ही प्योर लग रही थी वो, ठीक है। तो उन्होंने अपनी दादी माँ को कंपेयर किया है किस चीज से, peace as in snow covered winter, that means landscape with mountains, ठीक है। चलो अब बारी आ जाती है ग्रैंडफादर की। ग्रैंडफादर के बारे में भी बताएंगे यहां पर कि ग्रैंडफादर की एक तस्वीर लटकी हुई थी above mantel piece. Mantel piece क्या होता है, आप लोगों ने कई घरों में देखा होगा, यहां पर आग जलाते हैं, राइट, जिससे कि घर गर्म रहता है और इसके ऊपर चिमनी होती है। तो ये जो होता है ना, ये इसको हम मैंटल पीस बोलते हैं, ठीक है। और जो दादाजी हैं ये पूरा मेंटल पीस कहलाता है। अरे यार रुको, ठीक है, ये क्या कहलाता है, मेंटल पीस कहलाता है। एंड इसके ऊपर यहाँ पर दादाजी की एक तस्वीर लटकी हुई है। अब दादाजी भी काफी बूढ़े दिखाई देते हैं, ये लंबी लंबी दाढ़ी, ठीक है, और सर पे पगड़ी बांधे हुए हैं। क्या बताया है, looked hundred years old with white flowing beard. कैसे दिखाई दे रहे हैं, सौ साल के दिखाई दे रहे हैं और लंबी दाढ़ी है सफेद रंग की। वो big turban and loose fitting clothes, बड़ी सी पगड़ी, टर्बन पगड़ी पहनी हुई है और ढीले ढीले कुर्ते पजामे पहनते हैं ना दादू अपने जैसे, वैसे ढीले ढीले कुर्ते पजामे पहने हुए हैं। अब यहां पर उनका एक फोटो इस तरीके की उसमें लटका हुआ है, उसके बारे में भी वो बता रहे हैं। Early bonding with grandmother in village. और अब जब हम बात करेंगे वो बात करेंगे कि एक्चुअल में हमारे राइटर की जो बॉन्डिंग थी किनके साथ, अपनी दादी माँ के साथ गांव में जब वो रहते थे तब वो कैसी थी। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं।
डेली रूटीन क्या था? Author's parents moved to city, left him behind in the village with grandmother, both became good friends. अब देखो दोस्ती की शुरुआत हुई कैसे कि ऑथर जो हैं उनके मम्मी पापा को सिटी जाना पड़ा, वहां पर काम वगैरह देखने के लिए, वहां पर सेटल होने के लिए। उस समय वो ऑथर को अपने साथ नहीं ले जा सकते थे क्योंकि वो वहां सेटल नहीं थे, तो उन्होंने ऑथर को अपनी दादी माँ के साथ गांव में ही छोड़ दिया था। और इसी दौरान उनके बीच में काफी अच्छी दोस्ती हो गई थी। अब दादी तो अपने पोतों को बहुत प्यार करती है, पोता पोतियों को, ग्रैंड चिल्ड्रन जो होते हैं उनको काफी प्यार करती है, राइट। तो यही बोला गया कि ऑथर के पेरेंट्स जो है वो सिटी चले गए और पीछे छोड़ दिया गांव में ग्रैंड मदर को और ऑथर को। बोथ बिकेम गुड फ्रेंड्स, और वहां पर हमारे ऑथर और दादी माँ बहुत अच्छे दोस्त बन गए। आगे क्या हुआ? Grandmother woke up author in morning, bathed, dressed and got him ready for school and plastered his slate. अब हमारी दादी माँ क्या करती, रोजाना सुबह ऑथर को उठाती, ठीक है, उनको नहलाती, उनको ड्रेस वगैरह पहनाती, प्रॉपरली तैयार करती and got him ready for school, और स्कूल के लिए तैयार करती एंड प्लास्टर्ड हिज स्लेट। आपको पता है गांव में ना तख्ती पर लिखते थे। मैं भी अपने बचपन में जब अपनी बुआ जी के यहाँ छुट्टियों में जाती थी तो वो गांव में ही रहती थी, तो वहां पर उनके बच्चे जिस गांव के स्कूल में जाते थे, so what they used to do, इस तरीके की एक तख्ती होती थी और उसके ऊपर वो मुल्तानी मिट्टी लगाते थे। क्या लगाते थे? मुल्तानी मिट्टी लगाते थे और उसको धूप में सुखाते थे। और फिर उसके बाद, अ, शाही और दवात, वो, द-, क्या बोलते हैं उसको, अ, इंक पॉट होता है ना जो, उससे वो लिखा करते थे, कलम और शाही से लिखा करते थे वो, ठीक है। तो जैसे ये लिख रहा है यहाँ पर शाही है and they have a pen, और ये बैम्बू का बना होता है, उनका भी थोड़ा अलग टाइप का ही होता था, और ये पूरी तख्ती होती थी। तो वो लोग ये तख्ती लेकर स्कूल जाते थे और जो भी स्कूल में पढ़ाया जाता वो इसी पर लिखते, अपना होमवर्क भी वो इसी पर करके ले जाते थे, राइट। चलिए, also sang morning prayers all the while to make mother, uh, to make author imbibe them. और क्या करा कि दादी माँ अब खुद तो जपती रहती थी सारा दिन, लेकिन जब वो ऑथर को तैयार करती सुबह सुबह स्कूल के लिए, तब मॉर्निंग प्रेयर गाती रहती। जैसे हमारी दादी और मुझे भी याद है कि वो जैसे ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, इस तरीके से वो लगातार उसको तैयार करती रहती और कुछ ना कुछ मॉर्निंग प्रेयर्स गाती रहती। वो इसलिए ये गाती थी ताकि ऑथर भी उन्हें याद कर सके और ऑथर को भी वो याद हो जाए, ताकि ऑथर भी उन्हें मतलब कि गा सके। तो ये एक तरीका था, संस्कार हमारे यहाँ पर कल्चर में जैसे बोलते हैं, ठीक है, तो संस्कार देने का अपने बच्चों को, सुबह सुबह मॉर्निंग प्रेयर की एक आदत डालना, उन्हें वो चीज सिखाना। हम रोज स्कूल में जाते हैं, एक प्रेयर बोलते हैं, वो हमें याद हो जाती है। वो ही याद दादी माँ चाहती थी कि मैं ये अगर सुबह सुबह बोलूंगी तो शायद इसे याद हो जाए। और ये चीज उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि वो अपने कल्चर को बहुत इंपॉर्टेंस देती थी।
ठीक है, बट हमारे जो ऑथर थे वो सुनते तो हमेशा थे, पर उन्होंने कभी इतना बॉदर नहीं किया कि यार मैं इसको इतने अच्छे से सुनूं कि ये मेरे को याद हो जाए। जैसे स्कूल की मॉर्निंग प्रेयर तो हम काफी ध्यान से सुनते हैं, जो हमें याद हो जाते हैं क्योंकि हमें बोलनी पड़ती है। यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं था। ऑथर वो सारी चीजें सुनते तो थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने कभी उसको याद किया। ओके, चलिए उसके बाद क्या करती वो, उन्हें ब्रेकफास्ट खिलाती, ठीक है, uh, fed him breakfast of stale chapatis with butter and sugar. मक्खन और चीनी के साथ स्टेल चपातीज, बासी चपाती जो होती है ना अपने यहाँ पर बहुत फेमस होती है। रात की जो चपाती होती है मम्मी सुबह उन्हें गर्म करके उस पर मक्खन और चीनी रख के खिलाते हैं, तो वो उनको खिलाया करती। Plus accompanied author to the village school attached to the temple where priest taught the children. और उसके बाद साथ जाती ऑथर के कहां पर, गांव के स्कूल में, जो कि टेम्पल से जुड़ा हुआ था। और वहां पर टेम्पल का जो प्रीस्ट था, जो पंडित था, वो ही बच्चों को पढ़ाया करते थे। दैट मीन्स अपने कल्चर की, अपनी सारी जो भी अच्छी अच्छी चीजें हैं वो सब उनको सिखाया करते थे। ठीक है, हमारे जो वेद पुराण वगैरह से रिलेटेड जो भी नॉलेज है वो वहां पर उनको दिया करते थे। तो वो उसके साथ जाती थी वहां पर उनको लेकर। Grandmother read holy scriptures in the temple while author studied alphabet and morning prayer in the school. तो ग्रैंड मदर क्या करती, वो अपने मंदिर में बैठकर अपने कुछ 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 पढ़ती रहती स्क्रिप्चर्स के बारे में, स्क्रिप्चर्स पढ़ती रहती, मतलब कि हमारी जो भी रामायण, महाभारत, गीता, आ, जो भी हमारी चीजें हैं, ठीक है, पाठ वगैरह जो हमारे होते हैं वो वो पढ़ती रहती। और हमारे ऑथर जो है वो वहां पर जहां पर पंडित जी पढ़ा रहे होते हैं उन्हें वर्णमाला वगैरह, अल्फाबेट वगैरह या मॉर्निंग प्रेयर वगैरह वो वहां पर बैठकर उनसे पढ़ रहे होते थे। तो जितनी देर उनका स्कूल लगता उतनी देर दादी माँ वहीं पर रहती। अब दोनों जने फिर वापस घर आते और रास्ते में बासी चपातीस गांव के डॉग्स को खिलाते। तो ये एक उनका डेली रूटीन है कि जैसे दादी माँ सुबह उठी, उन्होंने उसको नहलाया, उसको उठाया, उसको ड्रेस पहनाया, उसकी पूरी स्लेट वगैरह प्लास्टर की, ठीक है, और साथ साथ अपनी मॉर्निंग प्रेयर्स भी वो गाती रही। उसके बाद उनको रात की बासी चपाती गर्म करके प्रॉपर, ठीक है, उसमें मक्खन और शुगर रख के उसको खिलाया। देन दोनों लोग निकल गए स्कूल के लिए और टेम्पल के लिए। टेम्पल से स्कूल जुड़ा हुआ था, वो टेम्पल में बैठकर अपनी पूजा पाठ करती और हमारे ऑथर वहां पर ही पढ़ाई करते। उसके बाद ये दोनों वापस घर आते और रास्ते में आते हुए जो भी गली में डॉग्स होते, स्ट्रे डॉग्स होते, उनको बासी चपातीस खिलाते हुए आते थे। डॉग्स को चपाती खिलाना भी एक अच्छी चीज मानी जाती है, राइट।
सो, यहाँ तक उनका क्या था, ये उनका एक बेसिक डेली रूटीन था। तो सारा दिन दादी पोता साथ रहते, एंजॉय करते, राइट right? अब टर्निंग पॉइंट इन फ्रेंडशिप, कि अब यार सब कुछ अच्छा चल रहा था दोनों के बीच में, सब सब बढ़िया चल रहा था, रोजाना दादी पोता ऐसे ही करते और काफी खुश रहते। अब इनकी जिंदगी के अंदर एक टर्निंग पॉइंट आया। टर्निंग पॉइंट एज इन एक मोड़ आया, एक बदलाव आया। क्या आया वो बदलाव? Author and grandmother shifted to the city from village to be with author's parents. दादी माँ को और ऑथर को शहर शिफ्ट होना पड़ा पेरेंट्स के साथ रहने के लिए। मतलब दादी को अपने बच्चों के साथ रहने के लिए और पोते को अपने मम्मी पापा के साथ रहने के लिए कहां शिफ्ट होना पड़ा? सिटी जाना पड़ा। अब ऑथर का वहां जाकर रूटीन जो था, स्केड्यूल जो था, वो चेंज हो गया। Both shared a room but grandmother got isolated because दोनों वहां पर जब गए शहर में रहने, दोनों दादी पोते का कमरा तो एक ही था, लेकिन फिर भी दादी किसी ना किसी वजह से क्या हो गई, अकेले पड़ गई। रीजन क्या था उनके अकेले पड़ने का, अब अपन वो देखते हैं। Author admitted to an English medium school, travel to school in a motor bus. अब ऑथर का एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन करवा दिया, ठीक है, और वो अब अपने स्कूल बस में जाया करता था। तो सोचो सारा तो स्केड्यूल चेंज हो गया ना, दादी पोते पहले साथ जाते थे और अब क्या हुआ, अब उन्हें अकेले अकेले जाना पड़ता था, वो घर पे रह जाती और वो बस में चला जाता। प्लस इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन करा दिया तो अब वो उसकी पढ़ाई लिखाई में भी मदद नहीं कर पाती थी। Grandmother unhappy at author being taught English, science and music. अब ग्रैंडमदर जो थी ना वो काफी ज्यादा नाखुश थी। किस चीज को लेकर? ऑथर को जो भी पढ़ाई इंग्लिश मीडियम स्कूल के अंदर करवाई जा रही थी उससे। अब आखिरकार वो इतनी ज्यादा नाखुश क्यों थी? उन्हें कहीं ना कहीं लगता था, सबसे पहली बात जो भी वो पढ़ा रहे होते थे वहां पे उन्हें नहीं पता होता था और वो उसमें ऑथर की हेल्प नहीं कर पाती थी। दूसरी चीज, म्यूजिक को लेकर दादी माँ की एक बहुत ही पुरानी सोच थी कि ये जो जेंटलमैन होते हैं उनका काम नहीं होता। दादी माँ होती है ना अपनी पुरानी, उन लोगों की सोच थी कि यार ये वाला जो प्रोफेशन है, ये वाली जो चीजें हैं, म्यूजिक वगैरह है, डांस वगैरह है, ये जेंटलमैन या अच्छे लोग नहीं करते, ऐसा उनका मानना था। तो जब ऑथर ये सब चीजें सीखते तो उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, वो इस चीज के खिलाफ थी। Grandmother distressed at lack of religion based education in the city and the main problem was कि उन्हें ये लगता था कि जो रिलीजन से रिलेटेड चीजें बच्चों को पता होनी चाहिए वो इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में नहीं पढ़ाई जा रही हैं। तो यहां पर इन सब चीजों से वो काफी उदास हो जाती। अब ना तो होमवर्क में मदद कर पाती, ना उसको स्कूल तक छोड़ के आ पाती, कुछ भी नहीं कर पाती थी।
सो, एक ही कमरे में तो रहते थे, बट फिर भी ग्रैंड मदर कहीं ना कहीं अकेली हो गई थी। Grandmother showed displeasure by ceasing to talk to the author. No street dogs to be fed in the city. अब दादी माँ ने अपना दुख या वो उस चीज को लेकर खुश नहीं है, ये किसके जरिए दिखाया? उन्होंने बात करना छोड़ दिया ऑथर से। एज एन गुस्सा नहीं हुई पर कम बात करती थी ऑथर से। जैसे पहले काफी बातें करते थे दादी पोता, लेकिन अब वो सब बातें नहीं किया करती थी ऑथर से। तो उन्होंने अपना डिस्प्लेजर कि मुझे ये सब चीजें पसंद नहीं आ रही हैं, वो ऐसे दिखाई कि उन्होंने बात करना ही बंद कर दिया, बहुत ज्यादा कम कर दिया और वो पूजा पाठ में ज्यादा लग गई। So, ऐसा नहीं था कि उन्होंने ऑथर को मना किया कुछ भी करने से, बट उन्होंने अपने आप को ही शांत कर लिया, राइट right? और ना ही वहां पर कोई स्ट्रीट डॉग्स थे जिनको वो खाना वगैरह खिला पाते। Author given separate room on joining university. अब पहले कम से कम एक तो ऐसी चीज थी जो उनको दोनों को जोड़े हुए थी, और वो था उनका कमरा, कि दोनों दादी पोते का कमरा तो एक ही है। लेकिन अब ऑथर को जाना पड़ा यूनिवर्सिटी, तो उनका ये जो एक कॉमन बॉन्ड था, एक जो कॉमन रीजन था उनके बॉन्ड का, कहीं ना कहीं वो भी खत्म हो गया। Common link of friendship snapped, snapped मतलब टेकन अवे, खत्म हो गया, छूट गया, निकल गया, हट गया, खत्म हो गया। Grandmother quietly accepts her seclusion, और ग्रैंडमदर ने कहीं ना कहीं सेक्लूजन, अपना जो अकेलापन था शांति से एक्सेप्ट कर लिया, कोई ज्यादा उसमें वो नहीं किया, ठीक है। And devotes herself to spinning the wheel, और अपने आप को किस चीज में लगा लिया? स्पिनिंग द व्हील, इस तरीके से इसमें व्हील स्पिन करते हैं ना ये, इसको हिंदी में I don't know क्या बोलते हैं, ठीक है, बट इस काम में उन्होंने अपने आप को लगा लिया और ज्यादा से ज्यादा समय वो यही करती रहती। Reciting prayers from morning till evening, सारा दिन सुबह से शाम प्रेयर गाती रहती। Happiest hour of the day when she fed bread crumbs to scores of sparrows every afternoon. और उनकी पूरे दिन का सबसे अच्छा टाइम कौन सा होता था कि वो हर दोपहर वहां पे जो स्पैरोज होते थे उनको ब्रेड के छोटे-छोटे टुकड़े जो है वो डाला करती थी। जैसे वहां पे वो स्ट्रीट डॉग्स को खिलाती थी, यहाँ पर अब कोई ऑप्शन नहीं था, तो वो वहां पर जो स्पैरोज थे उनको छोटे-छोटे टुकड़े डाला करती थी, तो वो सब इकट्ठे हो जाते थे उनके पास, जो उन्हें काफी ज्यादा खुशी देते थे। तो पूरे दिन का सबसे खुश टाइम उनका दोपहर का वही समय होता था जब वो उनको टुकड़ा डालती थी। Author goes abroad for higher education. अब ऑथर जो है यूनिवर्सिटी के बाद और अच्छी एजुकेशन करने के लिए कहाँ चले गए? अब्रॉड चले गए। तो अब तो मतलब बिल्कुल ही कनेक्शन खत्म हो गया यार। Grandmother accepts this with quiet stoicism. Stoicism is, uh, एक होता है ना कि वैराग्य, अगर आपने ये वर्ड सुना होगा कि भाई जब आपको कोई फर्क ना पड़े, ना ही तो किसी चीज की खुशी हो और ना ही किसी चीज का गम हो, ठीक है, you are like, uh, indifferent to pain और प्लेजर, दैट इज स्टोइसिज्म, ठीक है। तो ग्रैंडमदर ने वो भी काफी शांति से एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। Grandmother sees off the author at railway station and kisses his forehead. अब ग्रैंडमदर बाय बाय तो करने जाएँगी ना, ग्रैंडमदर अपने पोते को बाय बाय करने जरूर गई रेलवे स्टेशन पर और उनका माथा चूमा अपने पोते का। Author cherishes it at last physical contact between the two, ठीक है। और ऑथर को कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि शायद ये कहीं मेरा आखिरी फिजिकल कॉन्टैक्ट ना हो मेरी दादी माँ के साथ, क्योंकि वो काफी बूढ़ी हो गई थी और एक बार जब इंसान विदेश चला जाता है तो लगभग काफी समय लग जाता है उसको वहाँ से वापस लौट कर आने में। इट्स नॉट लाइक कि आप किसी दूसरी सिटी में हो और आप हर दूसरे दिन आ रहे हो, राइट। तो उसको लगा कि पता नहीं शायद मेरा दादी माँ के साथ ये एक, अ, लास्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट है कि मैं इनको हग कर पा रहा हूँ, ठीक है, इन्होंने मुझे यहाँ पर माथे पर चूमा है। Author returns after 5 years. अब देखो 5 साल बाद आया ना, ऑथर को लगा यार पता नहीं जब तक दादी माँ रहेगी नहीं रहेगी, पता नहीं कब चली जाए। 5 साल बाद आए, दादी माँ वहीं की वहीं थी, बोले इतनी जल्दी मैं नहीं जाऊँगी, सेंचुरी बना के जाऊँगी। So grandmother there to receive him at the station. तो ग्रैंडमदर आई अपने पोते को लेने के लिए रेलवे स्टेशन पर, ठीक है। And next day grandmother gathers neighbourhood women and sing songs beating an old drum. और वो इतनी ज्यादा खुश थी अपने पोते के आने पे, इतनी ज्यादा खुश थी कि उन्होंने आसपास की सारी लेडीज को इकट्ठा कर लिया अपने घर में। And that is her way to express her happiness, right. तो उन्होंने सारी आसपास की मोहल्ले की औरतों को इकट्ठा कर लिया और आपको पता है कि ढोल वगैरह, वो तो अपने क्या बोलते हैं, ढोलक बोलते हैं, ढोलक वगैरह पर खूब नाचना गाना किया। तो उन्होंने उस दिन, पहला दिन था या ऐसा पहली बार हुआ जब उन्होंने सारा दिन अपनी प्रेयर जो है वो नहीं गाई और, अ, मतलब कि वो नाचना गाना किया। नाचना गाना एज इन ढोलक वगैरह भी जो ये बजाते थे उस पे भी ये सभी चीजें होती थी, ठीक है, कि कोई, अ, प्रेयर वाले ही गाने गाते थे या फिर खुशी मना रही थी वो, ठीक है, जैसे कोई मतलब एक योद्धा नहीं आता है युद्ध लड़के वापस, वैसे टाइप के गाने गा रही थी वो कि भाई मेरा पोता मतलब ऐसा लग रहा है युद्ध वुद्ध लड़के आया है कहीं से, ठीक है। So first time skips prayers, taken ill the next day. तो पहली बार ऐसा हुआ कि उन्होंने प्रेयर नहीं की सारा दिन और अगले ही दिन वो बीमार हो गई ड्यू टू एग्जर्शन, क्योंकि उन्होंने बहुत देर भाई बजाया बजाया और काफी देर गाने गाए। Aware of her approaching end. अब बोलते ना कि कोई इंसान जब मर रहा होता है तो उसे शायद पहले से पता चल जाता है कि मेरा टाइम आ गया है।
तो ऑथर को भी यही लगा कि शायद दादी माँ को पता चल गया था कि अब मेरा एंड आ गया है, एंड रिग्रेट कर रही थी वो इस चीज को कि मैंने कल प्रेयर क्यों नहीं की। Her folly of giving up prayer the previous day, कि मैंने बहुत बड़ी गलती की, मैंने कल प्रेयर नहीं की। Insisted on praying, dies with prayer on lips and rosary in hands. हमेशा प्रेयर करने के लिए, मतलब वो हमें, मतलब वो उनका सारा समय ही भगवान का नाम लेने में चला जाता था। और जब उनकी डेथ हुई तो भी उनके होठों पर और कुछ भी नहीं था, केवल भगवान का नाम ही चल रहा था। तब भी वो भगवान का ही नाम जप रही थी। So with setting sun, grandmother, city friends, the birds arrived to pay their last respect. मतलब कहने का मतलब है कि अब हाथ में उनकी माला थी, वो अपनी प्रेयर गा रही थी और उनकी डेथ हो गई। एंड uh, वहां पे जो भी लोग थे जो उन्हें जानते थे, आसपास के लोग थे, सब लोग वहां पर उनको रिस्पेक्ट शो करने के लिए आए। ठीक है, वो सब तो आए, लेकिन बर्ड्स भी आए जिनको वो रोज दाना डालती थी, वो भी आए। Sit silently without chirruping, refuse breadcrumbs offered by author's mother. अब जैसे ही वो सारे स्पैरोज इकट्ठा हुए तो कैन यू इमेजिन कि मतलब इंसान से मुझे लगता है कहीं ना कहीं ज्यादा समझदार जानवर होते हैं। उन्होंने जब दादी माँ को ऐसे देखा होगा तो वो स्पैरोज ने बिल्कुल भी, बिल्कुल भी आवाज नहीं की, बिल्कुल भी आवाज नहीं की। वो बिल्कुल शांति से आकर वहां पर बैठ गए और ऑथर की मदर ने उनको खाने के लिए दाना डाला तो वो उन्होंने नहीं खाया। That is their way to respect. Fly away quietly when grandmother's body is carried away. और वो चुपचाप बच्चों वहां से चले गए जब दादी माँ की बॉडी को लेकर जाया जा रहा था। And this was the story. So ये आप देखो कि मतलब इस, इस, इस स्टोरी से हमें एक्चुअल में सीखने के लिए ये मिलता है कि कैसे धीरे धीरे करके दादी का और पोते का एक, एक फ्रेंडशिप, एक रिश्ता था, वो कैसे खत्म होता गया। और बच्चे का जरूरी भी था, स्कूल जाना भी जरूरी था, यूनिवर्सिटी जाना भी जरूरी था, अब्रॉड जाना भी जरूरी था, बट दादी माँ ने वो चीज को कैसे एक्सेप्ट किया, बिल्कुल शांति से, और अपने आप को अकेला कर लिया, कुछ नहीं बोलती थी, सिर्फ भगवान को अपने आप को डिवोट कर दिया, राइट। तो इस चीज से हमें ना एक चीज जरूर सीखनी चाहिए कि यार और किसी चीज को टाइम दो ना दो, अपने माँ बाप और अपने दादी दादा, अपने बड़ों को टाइम जरूर देना। शायद उन्हें वो खुशी मिले, आप दो मिनट उनके पास बैठे तो उनसे बात करें तो, राइट। सो टाइटल जो है इस चैप्टर का वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
The portrait of a lady एक सही टाइटल क्यों है इस चैप्टर के लिए, इस पर भी बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जो portrait of a lady है इज एप्ट, एप्ट मतलब सूटेबल है और अप्रोप्रिएट है इस चैप्टर के लिए ये title. Besides being a pen sketch of his grandmother, the passage is Khushwant Singh's loving tribute to her, his relationship with her and the emotional bond he shared with her. कहने का मतलब है कि उन्होंने कोई पेन से स्केच नहीं बनाया अपनी दादी माँ का। पोर्ट्रेट क्या होता है? एक तस्वीर होती है, राइट? उन्होंने क्या किया, बहुत ही प्यारे शब्दों में अपनी दादी माँ का एक स्केच हमारे सामने रखा और वो जैसा जैसा उन्होंने बताया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। चैप्टर का टाइटल ही उस पे है, तो वो पूछ सकते हैं कि किस तरीके से खुशवंत सिंह ने अपनी दादी माँ को पोर्ट्रे किया, right? Emotional bond he shared with her. तो उन्होंने बहुत ही प्यारे तरीके से एक ट्रिब्यूट अपनी दादी माँ को दिया कि वो कितना उन्हें प्यार करते हैं। He graphically describes the person and personality of grandmother who had all the attributes of a lady. और उन्होंने बहुत ही ग्राफिकली, आ, हम कह सकते हैं कि एक अलग ही तरीके से उन्होंने अपनी दादी माँ को हम सबके सामने रखा, ठीक है। आप सभी को हर एक chapter line by line, word to word एक बार NCERT से आप जरूर रीड कर लेना। चैप्टर आपको समझ में आ गया, स्टोरी आपको समझ में आ गई, मेन चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ लिखवा दिए। इसका पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगी मेरे Telegram Bhumika Chauhan पर, वो आपको मिल जाएगा। तो ये आपके नोट्स के तरीके से आपको काम आ जाएगा। लेकिन ये मत सोचिएगा कि आपको बुक से एक बार चैप्टर रीड करना जरूरी नहीं है, बहुत ज्यादा जरूरी है। So read the chapter line by line, word to word, एक बार रीडिंग जरूर करना, सारे डायलॉग्स पता चल जाएंगे, ठीक है। और मैं आशा करती हूँ कि आज का ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा, काफी, आ, चीजें आपको अच्छी लगी होंगी। सो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। And bye bye guys, take care, all the best.